हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news की एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान, आपके लिए एक और नई भर्ती की नई नोटिफिकेशन लेकर के आ गए हैं। भर्ती की जो नोटिफिकेशन है जिला पंचायत बीजापुर के तरफ से जारी किया गया है। जिला पंचायत बीजापुर के अंतर्गत परमानेंट और स्थायी भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का प्रकाशन किया गया है। जिला पंचायत के अंतर्गत विभिन्न तरह के पदों पर सीधी भर्ती जो है यहाँ पर की जाएगी और ये जो भर्ती होगी वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से की जाएगी, जिसमें आपसे किसी तरह का कोई परीक्षा वगैरह जो है नहीं लिया जाएगा। तो बिना परीक्षा के आपको स्थायी भर्ती जो है यहाँ पर देखने को मिलेगी। जिला पंचायत के अंतर्गत नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का जो प्रकाशन है 6 तारीख 8वें महीने 2024 को यहाँ पर किया गया है। बताया गया है कि वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से विभिन्न तरह के पदों पर स्थायी भर्ती जो है की जाएगी। तो आज के इस वीडियो में जानेंगे जिला पंचायत के अंतर्गत निकाली गई नई भर्ती की प्रक्रिया के बारे में, कौन से पदों पर भर्ती होगी, कितने पदों पर भर्ती होगी, पद की भर्ती में योग्यता क्या मांगी गई है, चयन की प्रक्रिया कैसे होगी, वेतन आपको कितना मिलेगा और इस भर्ती के लिए जो है कैसे आप आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे, सारी की सारी जानकारी एक एक करके आपको इस वीडियो में जो है देखने को मिलेगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आने पर वीडियो को एक लाइक करिएगा और अन्य लोगों के पास वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। जिला पंचायत बीजापुर छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो है 6 तारीख 8 महीने 2024 को एक नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का प्रकाशन किया गया है। ये जो भर्ती है स्थायी भर्ती है, यानी कि परमानेंट भर्ती जो है यहाँ पर निकाली गई है। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत जो है जिला बीजापुर के अंतर्गत विभिन्न तरह के पदों पर वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से सीधी भर्ती होगी, यानी कि इस भर्ती में आपसे किसी तरह का कोई परीक्षा नहीं लिया जाएगा, बिना परीक्षा के वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से भर्तियां की जाएंगी। वॉक इन इंटरव्यू का जो आयोजन है 30 तारीख 8वें महीने 2024 को 11 बजे से जिला पंचायत कार्यालय के अंतर्गत यहां पर किया जाएगा। बात करें रिक्त पदों के विवरणों के बारे में तो सबसे पहले नंबर का जो पद यहाँ पर निकाला गया है वो है lekhpal का, जिसमें एक पदों पर lekhpal की भर्तियां की जाएंगी। lekhpal की एक पद की भर्ती में अनारक्षित वर्ग के महिला या पुरुष अभ्यर्थी आवेदन जो है प्रस्तुत कर पाएंगे। इसमें प्रतिमाह कलेक्टर दर पर बारह हजार सत्तर रुपये का वेतन जो है आपको देखने को मिलेगा। दूसरे नंबर का जो पद निकाला गया है वो है data entry operator का, जिसमें दो पदों पर data entry operator की भर्ती होगी और इस दो पद की भर्ती के लिए अनारक्षित वर्ग के महिला या पुरुष अभ्यर्थी आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। इसमें भी आपको कलेक्टर दर पर बारह हजार आठ सौ पचास रुपये का प्रति माह जो है वेतन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर lekhpal की भर्ती और data entry operator के पदों पर जो है भर्तियाँ निकाली गई हैं। वहीं बात करें इन पदों की शैक्षणिक योग्यता के बारे में तो अगर आप lekhpal के पद के लिए अप्लाई करना चाहेंगे तो आपकी जो शैक्षणिक योग्यता है सबसे पहले स्नातक की होनी चाहिए और स्नातक में जो सब्जेक्ट है वो है कॉमर्स का होना जरूरी है। साथ ही साथ कंप्यूटर में डीसीए या पीजीडीसीए आपने किया है, आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया है उपयुक्त योग्यता न होने की स्थिति में बीएससी या एमएससी को प्राथमिकता दी जाएगी। तो जिन अभ्यर्थियों की योग्यता जो है यहाँ पर स्नातक पास करने की है कॉमर्स सब्जेक्ट के साथ और जिनके पास कंप्यूटर में डीसीए या पीजीडीसीए की डिग्री है, वे जो है अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ बीएससी पास या फिर एमएससी पास महिला या पुरुष अभ्यर्थी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अनारक्षित वर्ग में एक पदों पर lekhpal की भर्ती निकाली गई है, जिसमें बारह हज़ार सत्तर रुपये का प्रतिमाह आपको वेतन देखने को मिलेगा। दूसरे नंबर का जो पद यहाँ पर निकाला गया है वो है data entry operator का, जिसमें दो पदों पर भर्तियां की जाएंगी। बात करें इस पद की योग्यता के बारे में तो यहाँ पर बारहवीं कक्षा पास होना जरूरी है और आपके पास कंप्यूटर में डीसीए की डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके पास स्नातक की डिग्री है तो यहाँ पर आपका पीजीडीसीए होना जरूरी है, या फिर ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने कक्षा दसवीं कक्षा जो है पास कर लिया है और जिन्होंने आईटीआई के अंतर्गत कोपा किए हुए हैं वे जो है अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर बताया गया है कि हिंदी एवं अंग्रेजी में डाटा एंट्री की जो गति है 8000 की डिप्रेशन प्रति घंटे की होनी जरूरी है। तो ऐसे अभ्यर्थी जिनकी योग्यता बारहवीं कक्षा पास कर लेने के बाद कंप्यूटर में डीसीए की है, वे भी जो है data entry operator के इस पद में आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। या फिर ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने दसवीं कक्षा के बाद आईटीआई के अंतर्गत कोपा किए हुए हैं, वे अभ्यर्थी भी जो है इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। lekhpal की भर्ती और data entry operator की जो भर्ती यहाँ पर निकाली गई है, इसमें किसी तरह का कोई परीक्षा आपसे नहीं लिया जाएगा। वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से सीधी भर्ती यहाँ पर की जाएगी। वॉक इन इंटरव्यू का जो आयोजन है 30 अगस्त 2024 को कलेक्टर कार्यालय यानी कि जिला पंचायत कार्यालय के अंतर्गत जो है यहाँ पर किया जाएगा। तो जो भी इच्छुक और पात्र उम्मीदवार होंगे 30 अगस्त 2024 को 11 बजे से कार्यालय जिला पंचायत में उपस्थित होकर के इस भर्ती प्रक्रिया का लाभ यहां पर उठा पाएंगे। स्थायी तौर पर यहां पर भर्तियां निकाली गई हैं। भर्ती के लिए आवेदन पत्र के प्रारूप को आप इन्हीं के कार्यालय में उपस्थित होकर के जो है प्राप्त कर सकते हैं और मांगी गई जानकारी को अच्छे से भर करके वॉक इन इंटरव्यू में उपस्थित होकर के इस भर्ती प्रक्रिया का लाभ उठा सकते हैं। तो ये थी जानकारी एक नई भर्ती की प्रक्रिया के बारे में, जिसमें lekhpal की भर्ती और data entry operator की भर्ती यहां पर की जा रही है। इस वीडियो से जुड़ी किसी तरह के आपके कुछ प्रश्न हैं कमेंट में जरूर पूछिएगा। वीडियो अच्छे लगने पर वीडियो को लाइक और अन्य लोगों के पास वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नई रोजगार परक जानकारी के साथ।